सभागार में उपस्थित आप सभी को मेरा प्रणाम और मैं बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ पूरे नीलांबर टीम का, जिनके माध्यम से आज मुझे यह मौका मिला। तो जैसा कि आज का विषय है हिंदी में हम, उदय प्रकाश की कविता बिरजित खान। तो यह जो कविता है बिरजित खान, यह उदय प्रकाश द्वारा रचित एक भाषा हुआ करती है काव्य संग्रह में संकलित है, जिसमें कुल अड़तीस कविताएँ हैं और उस अड़तीस कविताओं को कवि ने तीन भागों में विभाजित किया है। तो तीसरे भाग की जो तीसरी कविता है वह है बिरजित खान। तो इस संग्रह को पढ़ते हुए कभी मुझे ऐसा लगता है कि कवि सपाट बयानी का आधार लेकर कोई एक कहानी कहने का प्रयास करता है या कोई कहानी कह भी देता है। और कभी किसी किसी कविताओं को पढ़ते हुए ऐसा लगता है कि कवि अपनी कविताओं के माध्यम से किसी रौंदे हुए घटना के पृष्ठ को खोलकर वर्तमान संवेदनशील समय को इंगित करती हुई ये कविताएँ पाठक को संग लेकर चलती है। तो इस काव्य संग्रह पर अनेक लोगों ने अनेक बातें कही है और किसी ने इस पर व्यंग लिखा, किसी ने इस पर आलोचनाएँ लिखी, किसी ने इसे अच्छा कहा, किसी ने इसकी तारीफ़ की। तो मैं इस बहस की ओर न जाकर, वरना बात लंबी छेड़ेगी और वही बात हो जाएगी कि आए थे हरि भजन को ऊटन लगे कपास। तो मैं ये जो आज का जो विषय है उसका जो संदर्भ है कविता बिरजित खान, उस पर बहुत संक्षेप में उसकी पृष्ठभूमि पर बातचीत करके मैं काम अपनी वक्त शुरू करता हूँ कि जैसा कि बिरजित खान कविता में कवि ने बार बार बिरजित खान के जैसा एक चरित्र है उसका उन्होंने किया है। तो यह बिरजित खान जो है वह वह बिरजित खान नहीं है वर्तमान का जो जर्मनी के किसी बड़े कंपनी का डायरेक्टर है, बल्कि यह बिरजित खान वह बिरजित खान है जो एक गडेरिया है और अफगानिस्तान में अमेरिकी बमबारी के कारण वो घायल था अपने मेमनों और भेड़ों के साथ। लेकिन उस हाल में भी वह अपने लिए नहीं चीखता बल्कि मेमनों और भेड़ों के लिए चिल्लाता है, चीखता है, आवाज़ देता है। और इस पूरी घटना प्रक्रिया को पत्रकार रॉबर्ट फिस्क लोगों तक पहुंचाते हैं। और यही जो पूरी घटना है वह कवि तक आते आते एक हिंदी में रूपक बन जाता है हम हिंदी वालों के लिए। मैं यहाँ पर एक इस विषय पर मैं एक विवेक भटनागर जी का कोट है जिसका लोगों ने बार बार जिक्र किया था कि विवेक भटनागर जी कहते हैं कि कविता जो है वह घटना की यात्रा करते करते बता जाती है कि हिंदी में आकर हर बिरजित खान वर्जित खान बन जाता है, उसी तरह जैसे बामियान में बुद्ध, नजफ में तितली और गुजरात में वली दकनी। तो देखिए कि गुजरात वली को गुजरात से बहुत लगाव रहता है और वली हमेशा कहते रहते थे कि गुजरात का नाम उनके साथ ऐसे जुड़ा है जैसे गोश्त के साथ नाखून जुड़ा हुआ है। लेकिन ये दुर्भाग्य ही है कि 2002 में सांप्रदायिक उन्माद के समय उनके कब्र को तोड़ दिया जाता है, नेस्ते नाबूद करने का प्रयास किया जाता है। और उस समय के जो मौलाना होते हैं, मौलाना रूमी, वो अपनी स्टेटमेंट में वो कहते हैं कि निशानम ला निशा बाशद, यानी वली की तुर्बत के निशान को भले ही बेनिशान कर दिया गया हो, लेकिन उनके शौक शौक अंगेज शायरी का निशान लोगों के मन में हमेशा बना रहेगा। तो खैर, ये जो आज का समय है कि तुम मुझे हाजी कहो, मैं तुम्हें हाजी कहूँ, और मुझे देखने और सुनने वाले लोग हम दोनों को ही हज किया हुआ समझे, तो यह जो हिंदी में हम हैं वह सत्ता संरचनाओं से घिरे हुए लोग हैं। तो अब सवाल यह उठता है कि हिंदी की सत्ता संरचना क्या है। तो हिंदी की सत्ता संरचना यह है कि तमाम विश्वविद्यालय हैं जिसमें हिंदी विभाग हैं, उसमें कई प्रोफेसर हैं, कई प्रकाशक हैं जो किताबें प्रकाशित करते हैं, कई संपादक हैं जो किताबें संपादित करते हैं, कई आलोचकों का समूह है जो किसी को उठाता और गिराता है, कई अकादमियां हैं जो पुरस्कार देती हैं। तो यह सब मिलकर एक हिंदी परिदृश्य बनता है और ये जो हिंदी परिदृश्य है यही हिंदी की एक ताकतवर सत्ता संरचना है। तो अब थोड़ा सा मैं इधर थोड़ी सी हट के बात करूंगा कि हिंदी में जो एक हमारी परंपरा रही है, बहुत अच्छी परंपरा रही है। कहा जाता था कि मन मतभेद होता था लेकिन मनभेद नहीं होता था, शास्त्रार्थ होते थे उसमें शस्त्रार्थ नहीं होता था, लेकिन थोड़ी बहुत चीज़ें रही होंगी वो, लेकिन अभी की वो जो मात्रा है वो तो खैर शोधार्थी भी कुछ कह ले तो सर पीटना पड़ जाए। तो आ, मैं कविता पर बातचीत हो रही है तो मैं छायावाद के दौर की बातचीत करूंगा कि भवानी प्रसाद मिश्र एक अपने दूसरे सप्तक में एक भूमिका में लिखते हैं कि निराला प्रसाद और पंत फैशन में थे, ये तीनों ही बड़े कवि मुझे लकीरों में अच्छे लगते थे, किसी एक की भी पूरी कविता मुझे बहुत नहीं भागाई। लेकिन देखिए वहीं वो अपने संस्मरण में एक जगह लिखते हैं कि पंत और महादेवी का उन्हें कितना कितना स्नेह मिलता है, इतना कि वो बता भी नहीं सकते, और वो उनका बहुत सम्मान करते थे। लेकिन ये जो चीज़ें हैं धीरे धीरे नष्ट होती जा रही है, खत्म होती जा रही है, और जिससे सारे लोग तो वाकिफ होंगे। और मैं अब फिर मैं कविता की ओर लौटूंगा कि यहाँ कवि जो है वह खुद को बिरजित ख़ान के साथ जोड़कर महसूस करता है कि वह घायल है, वह गडेरिया है, बमबारी हो रही है, चारों तरफ युद्ध चल रहे हैं, और परंतु उसका इस युद्ध के साथ कोई लेना देना नहीं है, लेकिन फिर भी वो इसका शिकार होता है। ठीक वैसे ही जो हिंदी के रचनाकार हैं जिन्हें इस हिंदी की सत्ता संरचना से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन फिर भी उनको उठाया जाता है, उनको गिराया जाता है।
उनको बदनाम करने की कोशिश की जाती है, तमाम कई से चीज़ें जैसे सारे लोग वाकिफ हैं। तो यही कारण है कि उदय प्रकाश ने इस कविता को शैलेश मटियानी को समर्पित किया, क्योंकि शैलेश मटियानी भी ऐसे ही सत्ता सत्ता संरचना के शिकार लेखक माने जाते हैं। उन्होंने कई अच्छी श्रेष्ठ कहानियां लिखी, अर्धांगिनी जैसी विश्व प्रसिद्ध कहानियां उनके उनके हाथों लिखी गई और कई बड़े उपन्यास थे, लेकिन उनको जो जगह मिलना चाहिए था वो उन्हें नहीं मिली, उससे वो उपेक्षित रहे। और राजेंद्र यादव अपनी बातचीत में कहते भी हैं कि जब उनकी कहानियां धर्मयुग जैसे सर्वश्रेष्ठ पत्रिका में प्रकाशित होना शुरू हो चुकी थी तो उस दौरान वह एक ढाबे में वेटर का काम करते थे। तो उनके जीवन में सत्ता संरचना तो जो उससे शिकार थे वो तो थी ही, प्लस उनके जीवन में जो परेशानी थी, आर्थिक परेशानियां थी, वो उससे हमेशा जूझते रहते थे। ढाबे में बर्तन बर्तन धोना हो या सड़कों पर भटकना हो, सोना हो या पेट की भूख के लिए जेल की यात्रा करनी हो, तमाम ऐसे कई प्रसंग हमें सुनने और पढ़ने को मिलते हैं। तो हिंदी की जो ये पूरी बहुत सारे ऐसे उदाहरण हमें देखने को मिलेंगे, जैसे मुक्तिबोध को देख लीजिए, धूमिल को देख लीजिए, इसी शहर में वो लकड़ी ढोना, लोहा ढोने के लिए आर्थिक तंगी में वो काम करते हैं। मुक्तिबोध के साथ भी यही संघर्षपूर्ण उनका जीवन बीतता है, पूरा जीवन उनका कर्ज में डूबा रहता है। उसी प्रकार शैलेश मटियानी भी अंतिम समय में मानसिक रोग से वो ग्रस्त हो जाते हैं। स्वदेश दीपक भी एक बार लग, शायद लगभग 2006 के आसपास वो घर से निकलते हैं और कभी लौट कर नहीं आते। तो हम देखते हैं कि लेखन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें जीवन दांव पर लगा रहता है और उदय प्रकाश इन बातों को महत्व देते हैं। तो एक हिंदी में जो एक तंत्र है या जो संसार है, इसमें यह सत्ता तंत्र सभी को समान महत्व नहीं देता है। तो जिस तरह बिरजित ख़ान दर्रों और पहाड़ियों में भटक रहा है, उसी तरह जो हिंदी का रच, रचनाकार है वह वह भी अपनी भाषा के भूगोल में भटक रहा है। यानी भाषा का भूगोल क्या है? जो उनकी कहानियां हैं, जो उनकी कविताएं हैं, जो उनकी रचना है, उसी की भाषा के भूगोल में वो भटक रहा है। तो वली दखनी को क्या पता रहा होगा कि इक्कीसवीं सदी में कोई ऐसा उन्माद चढ़ेगा कि लोग उनके कब्र तक को नहीं छोड़ेंगे। उन्होंने तो जीवन भर प्रेम बांटते रहे। बुद्ध को क्या पता रहा होगा कि बामियान में उनकी मूर्तियां बनाई जाएंगी और मूर्ति बनाई भी जाएंगी तो उन्मादियों द्वारा उनको तोड़ दिया जाएगा, इनसे उनको क्या लेना देना था। उसी प्रकार हिंदी के रचनाकार को भी इस सत्ता संरचना से कोई लेना देना नहीं होता, लेकिन फिर भी वह इसके शिकार होते रहते हैं। लेकिन लेकिन कवि यहाँ आशा भी दिखाते हैं कि कब्रिस्तान में कब्रिस्तान में तितलियां नहीं आती है, लेकिन अगर फूल खिलेंगे तो तितलियां आ ही जाएंगी। जो नदियों के सामने, दजला फरात के सामने जो सभ्यता नष्ट हो गई है, वहां पर भी सभ्यता विकसित हो सकती है। तो इसी एक भरोसे के साथ तो जो होता है रचनाकार लिखता है, इसी उसके उसके पास इसके अलावा और होता भी क्या है। तो आ, समय का अभाव है तो मैं भवानी प्रसाद मिश्र की एक कविता है, उसकी कुछ पंक्तियां कहकर अपनी बात समाप्त करता हूं कि हम क्यों खेमों में बटे रहें, हम क्यों आपस में कटे रहें, हम क्यों न शब्द को सार्वजनिक ताकत माने, हम क्यों उसको वादों के झंझट में डालें, हम क्यों न कोष से बाहर उसे निकालें। मानो वह एक दो धारा है जिसने पहले भी मारा है अन्याय और अज्ञान अभाव निराशा को, जो आज सबल है बावजूद हर दुरुपयोग के पहले सा, जो आज जगाया जा सकता है हर नहले पर दहला सा। बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत।